हाई फ्रेंड्स आज हम दिखाऊंगा कि 470 mm by 692 mm में एक 30 mm का बुद्धा मुर्ति कैसे टूलपद बनाते हैं तो सबसे पहले हम पेज लेते हैं मिलिमीटर में width रहेगा 470 और height रहेगा 692 resolution हम पूरा रखेंगे फिर ok कर देंगे इसके बाद relief option में जाके import और इधर से इस relief को हम import कर लेंगे इसके बाद जो size था उस size को हम इधर set कर देंगे 470 और 692 और depth रखेंगे 30 mm फिर हम इसको select करके f9 प्रेस करेंगे फिर paste कर देंगे अभी इधर click करने के बाद windows में जाके tile vertically कर देंगे और यह जो size था हमारा इसी size का एक rectangle हम इधर create कर लेंगे तो यह rectangle select करके 475 और 692 फिर इसको हम f9 करेंगे और इधर right click करके save editor में जाएंगे और 0.1 मार जाई कर देंगे फिर close इसके बाद क्या करना है यह जो line है इसी line को select करके tool path में जाएंगे सबसे पहले हम z wrapping कर लेंगे और material हमारा 35 mm है और 30 mm का curving होगा तो हम पहले क्या करेंगे z level wrapping करेंगे selected vector लेंगे इधर wrapping tool 6 mm end mill लेंगे और 30 mm को हम 5 mm करके subtract करेंगे तो इधर 5 mm करके इसको divide करते हैं तो 6 बार slice होगा तो 5 बार z wrapping होगा और बाकी पांचे में बचा रहेगा और इधर setting पूरा इस तरह का होगा OK Select इसके बाद हम material setup में जाएंगे और इधर 35 mm ऐसे लिख देंगे यह जगा सब top एपसेट सिलेक रहेगा फिर OK इसके बाद now option पे क्लिक कर देंगे यह slice बन गया इसके बाद क्या करना है Ashes 10 में जाके यह जो smooth option है whole layer में हम two time smooth कर लेंगे फिर toolpath में जाके 3D वाला toolpath सिलेक करेंगे selected vector इधर क्या करना है 6 mm ball nose से हम इस cutting को complete करेंगे इधर 6 mm ball nose लेंगे edit option में जाएंगे यह वाला जगा पे 0.5 रहेगा spindle speed 16,000 रखेंगे fidget 120 और plank rate 100 रखेंगे OK Select इसके बाद now option पे क्लिक और इन हमारा यह कोना से होगा ज़र से नीचे से यह start हो जाएगा toolpath बन जाने के बाद मैं simulation दिखा देता हूँ यह वाला complete होने के बाद हम simulation चेक करेंगे देखने के बाद suppose हमें outline cutting करना है तो यह वाला line select कर लेंगे और उसके बाद हम end mill select करेंगे यह 2D profile से और यह outside select रहेगा पूरा 35 mm हम नहीं काटेंगे 32 mm तक काटेंगे नीचे 3 mm बचा रहेगा उसको हम अलग सा बाद में जो जाली cutting machine होता है उससे काटेंगे तो इधर हम 32 mm रखते हैं finish depth और यह जगा में जाके end mill select करने के बाद इधर step down देते हैं दो mm करके फिर setup में जाके ऐसे 35 mm रहेगा फिर now option पर क्लिक कर देंगे इसका simulation एक बच चेक कर लेता हूँ तो इस तरह से यह design पूरा cutting हो जाएगा thank you friends best of luck कर दो झाल